क्या भाजपा की मजबूरी का फायदा उठा रहे हैं नीतीश कुमार? क्या बीजेपी का इस्तेमाल करके अपनी राजनीतिक इच्छाएं पूरी करना चाह रही है जदयू? हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, आइए आपको विस्तार में बताते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी बिहार का स्पेशल शो बिहार का चौसर और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। देखिए, नीतीश कुमार की पार्टी जदयू वर्तमान राजनीतिक हालात में सियासी हैसियत में काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। इसकी वजह साफ है कि भाजपा अपने सांसदों के बल पर बहुमत नहीं बना सकी है। ऐसे में 12 सांसदों की सख्ती के हवाले से जदयू के रणनीतिकार अपनी दबी हुई कई राजनीतिक इच्छाएं पूरा करना चाहेंगे। भले विशेष राज्य का दर्जा को लेकर बैकफुट पर जदयू है, लेकिन पार्टी का विस्तार और जदयू को राष्ट्रीय पार्टी बनाने को लेकर जदयू के रणनीतिकारों का भाजपा के कंधे पर सवार होकर राष्ट्रीय दर्जा पाने का फुल प्रूफ प्लान तैयार है। जहां केंद्रीय चुनाव आयोग के नियम 1968 के अनुसार जदयू को अगर राष्ट्रीय पार्टी बनना है तो 4 या उससे ज्यादा राज्यों में लोकसभा चुनाव या विधानसभा चुनाव लड़ना होगा, या फिर जदयू को कम से कम 6% वोट हासिल करने होंगे, या फिर जदयू को कम से कम 4 उम्मीदवार किसी भी राज्य या राज्यों से संसद में होना चाहिए, या फिर जदयू को कम से कम 4 राज्यों में क्षेत्रीय पार्टी होने का दर्जा भी प्राप्त होना चाहिए। इसके अलावा जदयू लोकसभा की कुल सीटों में से कम से कम 2% सीटें जीत जाए और जीते हुए उम्मीदवार 3 राज्यों से अगर हो जाएं तो भी वह राष्ट्रीय पार्टी बन सकती है। इसके अलावा जदयू के सांसदों की संख्या और भाजपा के स्वयं के सांसदों के द्वारा बहुमत नहीं होने का हर फायदा नीतीश कुमार लेना चाहते हैं। दबाव की राजनीति के नीतीश कुमार माहिर खिलाड़ी हैं। राजनीतिक क्योंकि अगर माने तो सुरसा की तरह पार्टी का विस्तार वह धीरे धीरे करना चाहते हैं। इस उम्मीद को पूरा करने के लिए जदयू एक बार फिर से झारखंड विधानसभा से राष्ट्रीय पार्टी की होड़ के लिए चुनाव लड़ेगी और सहयोगी दल भाजपा के सहयोग से इसे पूरा भी करना चाहेगी। जदयू चाहेगी कि भाजपा के कंधे अन्य राज्यों में भी चुनाव लड़कर प्रतिनिधि और अपना वोट प्रतिशत बढ़ा लिया जाए। इस उद्देश्य के लिए जदयू बिहार के अलावा झारखंड, एमपी, यूपी, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में भी विधानसभा चुनाव लड़ने की कोशिश करेगी। बता दें कि लोकसभा चुनाव 2024 के पहले जदयू एमपी विधानसभा का चुनाव भी लड़ना चाहती थी, लेकिन भाजपा ने जदयू को साफ कहा कि मध्य प्रदेश में हमारा गठबंधन नहीं है, अकेले लड़ना अगर आप चाहें तो लड़ सकते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान भी जदयू गठबंधन के स्तर पर चुनाव लड़ना चाहती थी, तब भी भाजपा के रणनीतिकारों ने कह दिया कि उत्तर प्रदेश में जदयू के साथ भाजपा का गठबंधन भी नहीं है।
लोकसभा चुनाव परिणाम से उत्साहित जदयू एक बार फिर से राष्ट्रीय पार्टी बनने की होड़ में शामिल होने के लिए झारखंड विधानसभा चुनाव लड़ने जा रही है। सांसदों की संख्या बल का आईना दिखाकर जदयू के रणनीतिकार एनडीए के प्लेटफॉर्म से या फिर इंडिपेंडेंट भी रहकर जदयू झारखंड के चुनाव में पार्टिसिपेट करेगी और घोषणा भी कर दी है कि वहां से चुनाव जदयू लड़ेगी। आपको बता दें कि राष्ट्रीय फलक पर छा जाने का गोल अब जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीतीश कुमार और जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा दोनों मिलकर खेलेंगे। इस मूड की पहली कड़ी के रूप में उभरकर झारखंड के निर्दलीय विधायक सरयू राय आए हैं। जदयू की सदस्यता ग्रहण कर झारखंड की राजनीति में उन्होंने हलचल मचा दी है। दरअसल जदयू को अब राष्ट्रीय पार्टी बनना है तो चुनाव के माध्यम से जनप्रतिनिधियों की संख्या के साथ साथ वोट प्रतिशत बढ़ाने के राजनीतिक खेल में भी उसे शामिल होना होगा। यह तो जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में ही फैसला हो गया था कि नीतीश कुमार के नेतृत्व में 2025 के विधानसभा चुनाव पूरे उत्साह के साथ जदयू लड़ेगी। फैसला यह भी हुआ कि 2025 में राज्यों में विधानसभा के चुनाव होंगे, वहां भी जदयू चुनाव लड़ेगी। झारखंड से राष्ट्रीय पार्टी बनने की उम्मीद का यह पहला जंग होगा और जदयू के रणनीतिकारों ने संगठन को मजबूत भी कर लिया है। वैसे तो झारखंड जदयू के अध्यक्ष खीरू महतो ने 11 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है, लेकिन अंदर की जानकारी जो सामने आ रही है उसके अनुसार जदयू गठबंधन धर्म के साथ चुनाव लड़ना चाहती है। कहा तो यह भी जा रहा है कि पूर्वी जमशेदपुर के साथ जदयू 4 और विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ना चाहती है। यह भी माना जा रहा है कि भाजपा भी चाहती है कि एनडीए के तहत इस बार झारखंड में चुनाव लड़ा जाए। ऐसे में यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि भाजपा की मजबूरी का फायदा जदयू उठा रही है और भाजपा के कंधे पर बंदूक रखकर नीतीश कुमार अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा को पूरा करना चाह रहे हैं और जदयू को राष्ट्रीय पार्टी बनाने की कवायद में जुट चुके हैं। तो आपको क्या लगता है कि इसका कितना फायदा नीतीश कुमार को मिलने वाला है और क्या वाकई में वह भाजपा के कंधे पर बंदूक रखकर चला रहे हैं? तो आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं, वीडियो को शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे कैपिटल TV Bihar. धन्यवाद।